नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि इन दिनों लगातार सोशल मीडिया पर एक फेक न्यूज फैलाने की कोशिश की जा रही है। दरअसल इसमें दो फोटोज दिखाया जा रहा है। ये फोटो Morbi हॉस्पिटल की है। जब Morbi ब्रिज कोलैब हुआ था तब उस वक्त कई ऐसे लोग थे जो कि घायल हो गए थे, जिन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था और इस दौरान कई मरीजों का इलाज किया जा रहा है। देखने को मिला था कि इसमें से एक मरीज का फोटो ज्यादा वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर और दिखाने की ये कोशिश की जा रही है कि कैसे इस मरीज को पहले कम चोटें आई थी, यानी कि इसको आधी पट्टी लगी थी, छोटी सी पट्टी लगी थी, लेकिन जब प्रधानमंत्री Narendra Modi हॉस्पिटल का विजिट करने के लिए जाते हैं, मरीजों से मिलने के लिए जाते हैं, तब इसी व्यक्ति की जो पट्टी थी वो प्लास्टर में तब्दील हो जाती है और ये प्लास्टर काफी ज्यादा बड़ा लगाया जाता है, जिससे देख करके ये लगता है कि इस व्यक्ति को कितनी ज्यादा चोटें आई होंगी और ये व्यक्ति कितना ज्यादा घायल है। आपको बता दें, ये देखने को मिल रहा है कि कैसे तमाम तरीके की राजनीति हुई थी Morbi ब्रिज कोलैप्स को लेकर के और उसके बाद अब जो यहां पर मरीज एडमिट है हॉस्पिटल में, उनको लेकर के अब राजनीति शुरू हो गई है और ये बताने की कोशिश की जा रही है कि ये मरीज तो फेक है, ऐसा कोई इनका हादसा हुआ नहीं है और इन्हें चोट नहीं लगी है, बस ये तो पीएम विजिट के लिए आ रहे थे इसलिए दिखावे के लिए ऐसा किया गया और इन मरीजों को दिखाया गया ताकि ज्यादा से ज्यादा सुर्खियां आ सके Morbi ब्रिज कोलैप्स को लेकर के। लेकिन ये पूरी न्यूज जो है वो फेक है और इसको किस तरीके से वायरल की जा रही है तमाम जो राजनीतिक पार्टियों के लोग हैं उनके द्वारा, उनके समर्थकों के द्वारा। आपको बता दें कि एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं विजय पटेल, जिन्होंने इस बात का खुलासा किया है। इसी के साथ ही द लल्लन टॉप के पत्रकार हैं अभिनव पांडे, उन्होंने भी सीधे तौर पर नेटिजन्स को जवाब देते हुए आईना दिखाया है और ये कहा है कि ये बिल्कुल गलत खबर लोगों के द्वारा चलाई जा रही है। जो दो व्यक्तियों का कोलार्ज दिखाया जा रहा है कि कैसे पहले उसे छोटी पट्टी लगी है, लेकिन जब प्रधानमंत्री Modi उनसे हालचाल पूछ रहे हैं तो उन्हें बड़ा प्लास्टर लगा दिया गया है। आपको बता दें कि जहां विजय पटेल जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि जिनके द्वारा ये फोटो शेयर की गई है अभिजीत, दरअसल वो aam aadmi party के IT सेल के एक व्यक्ति हैं और उनके द्वारा ये ये फेक News को बढ़ावा दिया गया है, उनके द्वारा ये फोटो शेयर की गई, जिसके बाद तमाम लोगों ने इसको सच मान लिया और सोशल मीडिया पर इस फेक News को स्प्रेड किया गया। इसी के साथ ही विजय पटेल ये भी कहते हैं कि ये IT सेल के जो व्यक्ति हैं अभिजीत, उन्होंने मुझे कई बार परेशान किया है, लेकिन जिस तरीके से अब वो हॉस्पिटल में एडमिट पीड़ितों के साथ ये चीजें कर रहे हैं, उनका अपमान कर रहे हैं, ये बेहद निंदनीय है। इसी के साथ ही द लल्लन टॉप के जो पत्रकार हैं अभिनव पांडे, उन्होंने भी कई सारे पोस्ट किए हैं और बाकायदा इसकी डिटेल्स शेयर की है। उन्होंने कहा कि जब द लल्लन टॉप की टीम वहां पर पहुंची थी Morbi हॉस्पिटल में, तो देखने को मिला कि हॉस्पिटल जो प्रशासन थी कितनी जोर शोर से हॉस्पिटल को चमकाने में लगी थी, बेडशीट्स बदले जा रहे थे और इसी के साथ ही PM Modi का जो विजिट होना था तो हॉस्पिटल को चमकाया जा रहा था और मरीजों का अच्छे से ख्याल रखा जा रहा था। इसी के साथ ही उस व्यक्ति के बारे में भी बताया गया जिसकी फोटो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर फेक बताई जा रही है, वायरल की जा रही है। दरअसल उन्होंने इसकी सच्चाई बताते हुए ये कहा कि पहले उस इंसान की पट्टी की गई थी, जिसके बाद एक्सरे किया गया और उसमें ये चीजें पाई गई कि उसको प्लास्टर की जरूरत है, जिसके बाद उसका प्लास्टर किया गया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये जो गलत एजेंडा चलाया जा रहा है वो बेहद ही शर्मसार कर देने वाला है। जहां Morbi पुल हादसा हुआ, कई लोगों ने अपनी जान गंवाई, कई लोग घायल हुए, तो इस चीज को भी राजनीति लेवल पे ले जाना, राजनीति करना इस चीज का बेहद निंदनीय चीज है और इसको गलत तरीके से ना फैलाया जाए, गलत एजेंडा इसको लेकर के सेट ना किया जाए। कम से कम जो पीड़ित लोग हैं, जो घायल हुए हैं, कम से कम उनके नाम पर राजनीति नहीं करनी चाहिए। आपको बता दें कि साथ ही मरीज का भी जो वीडियो है वो भी सामने आया है। उन्होंने अपना नाम भी बताया, उनका नाम दरअसल अश्विन है और उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि मैं जब यहाँ पर एडमिट हुआ था तब मेरे पैरों पे पट्टी बांधी गई थी डॉक्टरों के द्वारा, जिसके बाद एक्सरे किया गया और एक्सरे में मेरा पैर फ्रैक्चर पाया गया, जिसके बाद मुझे प्लास्टर की जरूरत पड़ी और डॉक्टरों ने मेरी प्लास्टर कर दी। लेकिन जिस तरीके से देखा जा रहा है कि पहले तो aam aadmi party और तमाम नेताओं के द्वारा Morbi पुल कोलैप्स को लेकर के राजनीति की गई, किस लेवल की राजनीति की गई ये सभी लोगों ने देखा। और इसी के साथ ही अब ये देखने को मिल रहा है कि कैसे जो हॉस्पिटल में एडमिट है मरीज, उनके नाम पर भी राजनीति शुरू हो गई है और कैसे जो सच में वहां पर घायल लोग हैं उनको लेकर के ये कहा जा रहा है कि ये झूठ दिखाने की कोशिश की जा रही है। PM Modi का विजिट था इसलिए मरीजों को प्लास्टर लगाए जा रहे हैं ताकि उनकी चोट ज्यादा दिखे, मरीज मरीजों की संख्या हॉस्पिटल में ज्यादा दिखे। लेकिन ये कैसे भांडाफोड़ हुआ, खुद पत्रकार ने इसका भांडाफोड़ किया। इसी के साथ ही सोशल एक्टिविस्ट विजय पटेल ने भी इसको पूरी तरीके से गलत एजेंडा बताया और कहा कि इस तरीके की जो चीजें हैं वो नहीं करनी चाहिए, राजनीति का लेवल इतना भी नीचे नहीं गिरना चाहिए कि पीड़ितों का ही अपमान करना शुरू कर दिया जाए। आपको बता दें, अभिनव पांडे एक ट्वीट कर लिखते हैं, 31 अक्टूबर की रात मैंने हॉस्पिटल की लीपा पोती दिखाई थी, यह बिल्कुल फेक है कि मरीज को एक तारीख को प्लास्टर चढ़ाया गया है। ये फोटो उसी रिपोर्ट का हिस्सा है, तब भी प्लास्टर लगा था। जो गलत है उसे हम दिखा रहे हैं, मगर जो मौत के मुंह से वापस आया है उसकी तस्वीर के साथ एजेंडा मत चलाइए। आपको बता दें, दरअसल 1 नवंबर को प्रधानमंत्री Narendra Modi Morbi हॉस्पिटल में उन लोगों को देखने के लिए गए थे, उनका हालचाल जानने के लिए गए थे जो कि Morbi bridge collapse से घायल हुए थे। इसी के साथ ही उन्होंने उस घटना स्थल का भी निरीक्षण किया था जहां पर ये घटना हुई थी और कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। आपको बता दें कि इसको लेकर के काफी ज्यादा राजनीति देश के अंदर देखने को मिल रही है। इसी के साथ ही arvind kejriwal ने भी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने से वो पीछे नहीं रहे। उन्होंने तो सीधे तौर पर यह कह दिया कि सीएम bhupendra patel को इसके लिए अपना इस्तीफा दे देना चाहिए। आपको बता दें, इसी के साथ ही ये भी कई सारे सीसीटीवी फुटेज सामने आए थे कि कैसे उसमें भारी संख्या में लोग मौजूद थे जो कि जानबूझकर कहीं ना कहीं ब्रिज को हिलाने की कोशिश कर रहे थे। और इसी के साथ ही aam aadmi party के तमाम नेताओं के ट्वीट के स्क्रीनशॉट्स भी वायरल हुए थे, जिसके बाद कई लोगों ने ये सवाल पूछा था सीधे तौर पर arvind kejriwal और aam aadmi party के नेताओं से कि इन ट्वीट्स के मतलब क्या है, जिनमें ये लिखा है कि gujarat में कुछ बड़ा होने वाला है, कल BJP को gujarat में बड़ा झटका लगने वाला है। जिसके बाद देखने को मिलता है कि कैसे ये Morbi bridge collapse हो जाता है। आपको बता दें कि कई सारे ऐसे चश्मदीद भी मौके वारदात में मौजूद रहे जिन्होंने सीधे तौर पर यह कहा कि कई लोग वहां पे मौजूद थे पुल में, जिनको बार-बार मना किया जा रहा था कि इस तरीके से ब्रिज के साथ छेड़छाड़ ना की जाए, ब्रिज को इतनी जोर से हिलाया ना जाए। इसके बावजूद वो लोग नहीं सुन रहे थे और ब्रिज को हिला रहे थे, जिससे कि ये हादसा हुआ है। ये भी एक अहम वजह है ब्रिज के कोलैब होने की। इसी के साथ ही कई सीसीटीवी फुटेज भी सामने आए हैं जिसको लेकर के लगातार सवाल उठाया जा रहा है कि आखिर ये कौन लोग हैं और कौन से शरारती तत्व हैं जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि जो लोगों की कैपेसिटी है उस पुल में जाने की, वो खाली पचास से सौ तक की ही थी, लेकिन देखने को मिला कि कैसे बड़ी संख्या में वहां पर पाँच सौ से ज्यादा लोग इकट्ठे हो गए थे, जिसके बाद पुल ये भार नहीं संभाल सकी और ये कोलैप्स हो गई। इसी के साथ ही ये भी देखने को खबर मिल रही है कि जिस कंपनी को इसका टेंडर दिया गया था रिनोवेशन का, उस कंपनी ने भी लिमिट डेट से पहले ही इसकी ओपनिंग कर दी थी और लोग इसमें जाना शुरू हो गए थे। तो ये भी एक अहम कारण माना जा रहा था bridge collapse होने का। फिलहाल जिस तरीके से इसको लेकर के राजनीति की जा रही है वो बेहद ही निम्न स्तर की राजनीति की जा रही है, ऐसा कई लोगों का कहना है। इसी के साथ ही जो सोशल मीडिया पर यूजर्स हैं उन्होंने भी जम करके लताड़ लगाई है इस तरीके से गलत News को शेयर करने के लिए। और जिस तरीके से पत्रकार अभिनव पांडे और विजय पटेल ने करारा जवाब दिया है, तो ये अपने आप में एक सच्चाई दिखाता है कि कैसे एक मामूली सी चीज़ को एक राई का पहाड़ बनाने वाली काम इस राजनीति में किया जाता है। उस पीड़ित को अपमानित करने की कोशिश की जा रही है, जबकि उसको ऑलरेडी इतना तकलीफ है, ऑलरेडी उसको इतनी सारी दुख है, इसके बावजूद उसके नाम पर राजनीति की जा रही है और उसकी चोट को भी गलत बताया जा रहा है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।